सागरपुर नाम का एक बहुत ही सुन्दर गाउं था उसी गाउं में सौरव नाम का एक मिठाई वाला रहता था सौरव के दुकान के सामने ही तोता राम की भी मिठाई की दुकान होती है सभी लोग सौरव की मिठाई की तारीफ कर रहे होते हैं जिसे सुनकर तोता राम को बहुत गुस्सा आता है ना जाने क्या हो गया है इन गाओं के लोगों को जब देखा बस सारफ की मिठाई की ही तारी करते रहते हैं और एक मेरी दुकान पर देखो एक मक्षी तक नहीं भटक रही है तोता राम की दुकान पर उसका दोस्त महेश आता है और तोता राम से बोलता है कुछ नहीं भाईया मैं तो बस अपनी किसमत को कोज रहा था देखो ना महेश भाई मैंने इतनी बड़ी शांदार दुकान खोली है पर सुभा से बस दो-चार ही क्राहक दुकान पर आए हैं। फिर शाम को तोता राम अपनी दुकान बंद करके घर जाता है और घर जाकर फिर से बड़बडाने लगता है। ना जाने क्या मिलाता है अपनी मिठाई में जो कि सभी उसकी मिठाई की तारीक करने से नहीं ठकते। मेरा तो मन करता है कि अपनी जाकर उसकी दुकान में आग लगा दूए। अजी क्या हो गया? क्यों इतने तम-तम आए हुए हो और किस की दुकान में आग लगाने जा रहे हो? अरे भाग्यवान एक ही तो है जिसने मेरा सारा धन्दा चौपत कर रखा है बस उसी की दुकान में आग लगाने की सोच रहा हूँ अरे मेरा तो मन करता है जोरव की सारी मिठाईयों में जहर मिला दूँ जहर अजी तो देर किस बात की? ये लो शीशी अरे भाग्यवान ये जहर की शीशी कहां से ले आई? अरे पगली मुझे जेल भिचवाना है क्या? अजी आप भी न अरे ये कोई जहर नहीं है इस शीशी में वो पानी है जो सौरव की मिठाई को बेस्वाद और बासी बना देगी बस आपको ये पानी उसकी मिठाई उपर छिड़कना है और फिर देखना इसका कमाल अरे मेरी चबेली क्या दिमाग पाया है तुमने पर मैं ये करूँगा कैसे हैं? अब सब मैं ही बता दूँगी तो तुम क्या करोगे ये लो शीशी और खुद सोचो की कैसे और क्या करना है? मैं तो चली खाना बनाने फिर अगले दिन तोता राम और सौरव अपनी अपनी दुकान खोलते हैं। तोता राम मौका देखकर सौरव की दुकान पर जाता है और सौरव से बोलता है अरे सौरब भाई, एक बात तो है कि तुम्हारी मिठाई बहुत ही स्वादिस्ट है, तब ही दो हमारे ही गाउवाले नहीं, आस पर रोस्ती गाउवाले थी, तुम्हारी बनी मिठाई खाना पसंद करते हैं तोता राम जी, ये सब तो खूपर वाले की महर है, अरे भाई, ये दुखान के अंदर से आवाज कैसी, आवाज, पर मुझे तो कोई आवाज नहीं आई, अरे भाई सौरब एक बाहर अंदर जा कर तो देखो, या पता कोई चूहा दुखान में खुस आया हो, हम् सौरब दुखान में जाकर देखता है, पर उसे कोई आवाज नहीं आती, जैसे ही सौरब दुखान से बाहर निकलता है, वो तोता राम को उसकी मिठाई पर शीशी से पानी डालते हुए पकड़ लेता है, और तोता राम से बोलता है अब समझाया, पितोता राम आज इतनी अच्छी अच्छी बात हैं कैसे कर रहा है, जारा बताओगे कि चुपके चुपके क्या डाला जा रहा था मेरी मिठाई पर, क्या हुआ, कुछ बोलते क्यो नहीं, लगता है तुम्हें सरपन जीजी के पास ले जाना पड़ेगा अरे सरप भाई, मुझे माफ कर दो, मुझे कल्पी हो गई, आगे से फिर कभी ऐसा नहीं होगा, मैं, मैं तुम्हारे आगे हाँ चोड़ता हूँ सरप भाई, मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दो ठीक है कि इस बार छोड़ता हूँ, मगर फिर कभी ऐसा किया, तो सीधे जेल भेज़ दूँगा तोता राम वहां से चला जाता है और घर जाकर ये सारी बात अपनी पत्नी को बताता है अजी आप से तो एक भी काम ठीक से नहीं होता है हां, तो उसमें क्या है, मार दो जान से ए भगवान कैसी पत्नी दी है, जो अपने पती को जेल भेज़वाना चाहती है अजी आप भी ना, पहले मेरी बात तो सुने अजी ऐसा काम करो कि साब भी मर जाए और लाठी बेरा डूटे अरे भागेमान, साब साब बोल क्या बोलना चाहती हो अरे सौरव भाई को ऐसे मारो कि किसी को ये पता ना लगे कि आपने उन्हें मारा है अब मेरी बात ध्यान से सुनो, सौरव भाई सुबा सुबा दुकान के लिए उस नदी के किनारे से जाते है आपको बस उन्हें उस नदी में धक्का देना है यहां सौरव भाई मरे वहां आपकी दुकान पर मिठाई लेने वालों की भीड लगना शुरू उसी दिन सौरव अपनी पत्नी मीना को तोता राम की उस हरकत के बारे में बताता है अजी उस कमबखत तोता राम से ज़रा होश्या रहना कहीं फिर से कुछ और नगरबर करने लग जाए अगले दिन सौरव खुशी खुशी अपने घर से दुकान जाने के लिए निकलता है और जैसे ही सौरव नदी के किनारे पहुँचता है तभी तोता राम पीछे से सौरव को धका मार कर नदी में गिरा देता है और वहां से भाग जाता है नदी में गिरने से सौरव की मौत हो जाती है और वो एक डरावना भूत बन जाता है ये मुझे क्या हो गया अरे इस दोताराम ने आखिर मेरी जान ले ही ली अब मैंसे नहीं छोड़ूंगा पर पहले मुझे ये बात अपनी पत्नी मीना को बतानी होगी फिर भूत मीना के पास जाता है अरे दया अरे दया ये सुबह सुबह भूत कहां से आ गया अरे भूत तो रात के अंधेरे में गुमते है पर ये कैसा भूत है जो सुबह सुबह मेरे घर आ गया है अरे कोई तो बचाओ मुझे इस भयानक भूत से अरे मीना मैं हूँ तुम्हारा सौरव अरे जाओ यहां से और ये क्या बखवास कर रहे हो तुम और सौरव तुम्हें ऐसे यकीन नहीं होगा फिर भूत अपनी भूतिया शक्ती से सौरव के रूप में आ जाता है अब तो तुम्हें यकीन आया कि मैं ही हूँ तुम्हारा पती सौरव फिर सौरव मीना को सारी बात बताता है ए भगवान ये क्या हो गया मैं छोड़ूंगी नहीं उस तोताराम को मैं अभी चाहता हूँ और उस तोताराम को तुम्हें कचाचाबा डालूंगा नहीं नहीं अगर आपने उसे मार डाला तो गाँवालों को तोताराम की हकीकत का कभी पता नहीं चल पाएगा हमें ऐसा कुछ करना होगा जिससे तोताराम अपना गुनाख खुद कबूल कर ले ऐसा बोल कर भूत सौरव का रूप लेकर दुकान पर जाता है सौरव को सही सलामत देखकर तोताराम के सिट्टी पिट्टी गुल हो जाती है फिर कुछी देर में सौरव की दुकान के आगे मिठाई लेने वालों की भीर लग जाती है क्या हुआ तोताराम मेरी दुकान पर लोगों की घीर देखकर जलन हो रही है ऐसा है एक काम करो तोताराम तुम ये अपनी बड़ी सी शांदार दुकान पर ताला लगा दो वैसे भी तोहारी दुकान पर कोई आता तो है नहीं इसलिए अच्छा यही होगा कि तुम अपनी दुकान बंद करके कुछ और काम कर लो अरे भाईयो जिसके तुम लोग मिठाई ले रहे हो ये सौरब नहीं बल्कि उसका कोई बहरूपिया है ये तुम सब को पागल बना रहा है तुम सब मेरी दुकान पर आओ मेरी मिठाई खरी दो है आओ आओ अरे तुता राम ये तुम क्या वकवास कर रहे हो हां लगता है तुमारी एक भी मिठाई नहीं मिठी इसलिए तुमारा दिमाग खराब हो गया है इसलिए सुबहँ सुबह ऐसी वहकी वहकी बातें कर रहे हो पिर सभी लोग जोर जोर से तोता राम पर हसने लगते हैं सभी लोगों की ऐसी बाते सुनकर और सभी लोगों को अपने उपर हसता देखकर तोता राम को बहुत गुसा आता है और वो गुसे में बोलता है अरे तुम लोग मेरी बात क्यों नहीं सुनते है पर मैं और मेरी पतनी चाहते थे कि सच सब गावालों के सामने आए और तू खुद अपने मुझे सच उगले फिर सभी गावाले तोता राम की दुकान को हमेशा के लिए बंद कर देते हैं और उसे पुलिस के हवाले कर देते हैं